आज अंतर्राष्ट्रीय कलाकार दिवस है। इस अवसर पर राजधानी जयपुर में कलाकारों ने एक दूसरे को बधाई देकर शुभकामनाएं दी। वरिष्ठ रंगकर्मी तपन भट्ट ने कहा कि एक कलाकार जीवन भर मेहनत कर अपनी कला को लोगों के सामने प्रदर्शित करता है, साथ ही देश की कला और संस्कृति को जीवित बनाए रखता है। वहीं युवा रंगकर्मी अन्नपूर्णा शर्मा ने कहा कि कोरोना काल के चलते कलाकारों को कई परेशानियों का सामना करना पड़ा है, इसी कारण सरकार को कलाकारों की और अधिक मदद करनी चाहिए।
हमारे देश में कला जो है, कला और संस्कृति सबसे इम्पोर्टेंट है, लेकिन कलाकार, खासकर हमारा थिएटर से जुड़ा कलाकार है या इन कलाओं से, लोक कलाओं से जुड़ा कलाकार है, वो बहुत बहुत सामान्य ज़िंदगी जीता है। क्योंकि सामान्य ज़िंदगी इसलिए जीता है क्योंकि वो जो भी करता है वो अपनी खुद के संसाधनों से करता है, खुद जो जेब से निकाल के करता है। उम्मीद तो हर साल की जाती है सर, मैं तीस साल से थिएटर कर रहा हूँ, उम्मीद हर बार की जाती है, सरकार करती भी है, ऐसा नहीं है कि नहीं करती, अनुदान देती है, लेकिन वो अनुदान ऐसा होता है कि आपने आज एप्लीकेशन लगाई है फिर फिर सरकार भरपाई करती है, मतलब कहने का मतलब है खाना पूर्ति करती है। लेकिन।
अगर हम संस्कृति को आगे बढ़ा रहे हैं तो उसके लिए सर, सरकार की भी ज़िम्मेदारी होती है कि उसमें थोड़ा सा सहयोग निभाए। आर्ट एंड कल्चर की तरफ से हमेशा आर्टिस्टों के लिए एक फंड होता है, पिछले दो साल से उसको रोक दिया गया है। उसके बारे में मुझे लगता है कि सरकार को सोचना चाहिए कि कलाकार भी तो अपना घर चला रहा है, वो कैसे चला रहा होगा, कैसे मैनेज कर रहा होगा। हम सरकार की ज़िम्मेदारी पूरी नहीं थोप रहे, लेकिन थोड़ी बहुत ज़िम्मेदारी सरकार को अपने ऊपर लेनी चाहिए। दो साल से सरकार ने इस तरफ कोई ध्यान नहीं दिया है।